नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर सिद्धु मुस्यवाला कतल कांड में शामिल लौरेंस पिश्णोई को जालंदर अदालत में किया गया पेश पुलिस को मिला ट्रांजिट प्रिमार संग्रूर से सुनाम चा रही पी आटी सी की बस ब्रेक फेल हो जाने के कारण हुई हाथ सा ग्रस्त आठ यात्री हुए घायर जालंदर पुलिस ने इंडरस्टरीज एरिया स्थित युको बैंक पे हुई लूट के मास्टर माइंड को किया काबू एक लाख रुपए की नकदी सोने के गहने और रिवॉल्वर किया ब्राबू और अब हल चल विस्तार से सिद्धु मुसेवाला कतलकांड मामले में शामिल गैंक्स्टर लौरेस बिश्णोई को जालंदर अदालत में पेश किया गया जहां पर पुलिस को लौरेस बिश्णोई का 31 अक्तूबर तक का ट्रांजिक्ट रिमांड हासिल हुआ है गोरतलब रहे कि इससे पहले भी जालंदर पुलिस ने लौरेस बिश्णोई का रिमांड हासिल करने की कोशिश की थी पर अदालत की और से उन्हें रिमांड नहीं दिया गया था लेकिन जालंदर पुलिस को लॉरस विश्णोई का ट्रांजित रिमांड हासिल हुया है जिसमें एक पुराने मामले में लॉरस विश्णोई से पूच ताच की जाएगी जालंदर से बंकच शर्मा की रिपोर्ट संगरूर से सुनाम की तरफ जा रही पिया टीसी की मिन्नी बस सुबह लगबग साड़े छे बजे ब्रेक फेल हो जाने के कारण हाथसे का शिकार हो गई जिस कारण बस में सवार यातरी घायल हो गए इस समंद में जानकारी देते हुए घायल यातरियों ने बताया कि पहले भी एक बार बस हाथसा होते होते बच गई वहीं जब ड्राइवर से बात की गई तो उसने कहा कि उसने पहले ही विभाग को बताया था कि बस की ब्रेक नहीं है लेकिन उनकी जबरदस्ती के कारण उसे बस को रूट पर लेकर जाना पड़ा जब बस सुनाम रोड पर पहुंची तो ब्रेक लगाने की कोशिश की तो ब्रेक नहीं लगी जिस कारण बस पलट गई उन्होंने कहा कि उन्होंने बड़ी मुश्किल से सवारियों की जान बचाई फिर भी आठ लोग घायल हो गए हैं जिने उपचार है तू सिवल अस्पताल में भरती करवाया गया है जहां उनका उपचार चल रहा है वहीं चिंता का विशे यह है कि सब कुछ मालूम होते हुए भी एक बड़ी लापरवाही सामने आई है जिसे एक बड़ा हाथसा भी हो सकता था संगरूर से हलचल के लिए जस्वीर मान की रिपोर्ट पर टीम ने उन्हों टेंट कर लिया इन्वेस्टिकेशन है करवा थांगे पाकी रहनी जड़ी सारे इसाफ़ता एलाज फ्री हो रहे है सभात पर टीमिनी तो मेरे मशीकों की और पास टप्पे सामने यां के और चाहरे शिड़ा है ऑवरे अपर दी फूल बैन ज़ारी शिगैए थी ते बास आड़ाखन संपीड भी आजी अगे जालंदर के इंडरस्ट्री जेरिया में स्थित यूको बैंक में करीब दो महीने पहले लोटेरों द्वारा लोट की गई थी जिसमें उन्होंने स्टाफ और वहां मौझूद लोगों को बंदक बना कर बैंक से करीब 14 लाक रुपए की लोट की थी और साथ में वहां मौझूद महिला के सोने के गहने भी उतार कर फरार हो गए थी वहीं इस मामले में पुलिस ने तीन अरोपियों को ग्रिफतार कर लिया था तीनों अरोपियों से लाको रुपए की रिकवरी भी हुई थी लेकिन इन में से इस लूट का सरगना गुर्पित सिंग उर्फ गोपी फरार चल रहा था जिसको ग्रिफतार कर लिया गया है जिसके पास से एक लाक रुपए की नकदी सोने के गहने और रिवॉल्वर भी बरामत की गई है जालंदर से पंकच शर्मा की रिपोर्ट पासल से ऩाले से गुर्प路 गोपी यह उनना इस सारी जिडी प्लाइनिंग करना गया और क्यंग इन प्रीब्च उंड़र बिश माहि क्वाड़ ओमित ऑना से जेड़े वेपन जेड़ा सी उभी एदे कौन सी ते सारी एने सारी जेड़ी प्लाइनिंग है सारी करके ते जेड़ा है फ्रार हो गया जी एदे विचे साठी CID टीम इंस्पेक्टर इंदर जी ते ACP परमजीत होना जी सुप्रविजन दे विचे नहीं आच चौत्थे दोशी गत दिनों अमरिस्सर की केंद्रिये जेल में कुछ कैदियों की नशा करती हुए कि वीडियो वाइरल हुई थी जिसके बाद जेल मंतरी हरजोत मैंस की और से अमरिस्सर केंद्रिये जेल में और चक दोरा किया गया इस दोरान मंतरी हरजोत मैंस दोरा केंद्रिये जेल में से दो मुबाइल फोन और बीडियों के बंडल भी बनामत किये गए जिसके बाद पत्रकारों से बाचित करती हुए जेल मंतरी हरजोद मैंस ने कहा कि पिछले साथ मीनों के दौरान अमरिस्सर जेल में से पुलिस द्वारा 2650 मोबाइल फोन बरामत किये गए हैं उन्होंने कहा कि उनकी और से केंद्रिय जेल का ओचक दोरा गिया गया है जिसमें देखा गया कि थ्रो के जरिये जेल के अंदर नशा और मोबाइल सप्लाई होते हैं जिसके चलते उनकी और से दो मोबाइल फोन भी बरामत किये गए हैं इसके साथ ही कुछ नशा भी बरामत कि इसकारन कुछ लोग जेल के आसपास की जमीन में दाखिल होकर वहां से थ्रो के जरी जेल में नशा और रजिस्टर 是 Guildе इक रिवाह से इसे इनु led आपन आ रिवाहि की जाएं अम्रिस सर से हल चल के लिए सुलील खुसर इना सत महिन्यादे वेच पंजाब दे जेल मैक में नहीं बहुत शांदर कम करके 3600 वद मुबाइल रिकावर किते हैं जिन्हों कहने पंजाब दियां जेला दी सफाई हुई है लगात तार जारी है टेक्नॉलिजी दे होते भी मैं दसूंगा कि की डिवेल्पमेंट है की साड़े वनों कारवाई जारी है पर आज दी समय साड़े कोल की है सिर्फ असी सकती कर सकते हैं सारी जेलां दे विच ते किसे ते कोई रहम नी चाहे कोई जेल दा मुलाजम होवे कैदी होवे जिना मर्जी वड़ा वी आईपी होवे जिदा भी नाम आ गया उस दोते कारवाई होई है कि कितों आंदे है मुबाईल आज थोड़े समने है जी आज दे तेन थ्रों ने तेन थ्रों ने जी आज जाए है बारों बारों दवार तो मार दे है पैकेट थोड़े समने खुलांगे बारों दवार तो मार दे है असी डॉक्स इंट्रड्यूस कर दे असी सदे बंदे लगातार मेंद कर देने कि रोज वड़ दिया मैं हमेशा कह रहे हैं सत मीने तो एक अल कह रहे हैं कि मुबाईल जेल आता सकता पर चल चल नहीं सकता पर सड़ा मैकमा तो जेड़े चीज चंगी हो रही है असी पुल्स नो असी जेल मला जाए मनों बहुत सौखा लिखे पर जेड़े सड़ा चंगा क अधो फून आया जर्पाता निकी की होर समान अभी इसारी रेकवरी करके सी पुलिस नो दवांगे इस तो लावा अमरिस सर जेल क्योंके मेरी कल तो लगा तर गाल बात चल रही सी स्पेशल स्क्रीनिंग चल रही है और नौ फून फड़े है ते हुन भी था नो दिखाईए और टाच स्क्रीन मुबाइल यह था नो मैं वीडियो दखाना मेरा फून देऊ इरेज भी फून इस थ्रोच भी फून आया सिक्टा ने अहोर नशीले पदार्थ ने थ्रोबांच सिंग की नौमिनेशन के लिए सुजान पूर पहुंचे केंद्रिय सूचना प्रसारन प्रथम खेल मंत्री अनुराग सिंग ठाकुर जब मंच पर अपना संबोधन कर रहे थे तो वे पूर्व मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल को याद करती हुए रो पड़े नम आंख हुट्यल पर देश के मुख्यमंत्री होने के साथ साथ एक आम कारेकरता बणकर विधानसवाशत्र में काम करते रहे हैं जहांसे उन्हें चुनाव लढ़ने के लिए बोला गया वे लड़े वर्तमान में भी आम कारे करता बन कर सक्रिये हैं और सुजानपूर विधानसभा श्यत्र में भाजपा परत्याशी की जीत को लेकर काम करेंगे हम तो अपने आपको सभा के अशाली समझते हैं कि ऐसे जिले में हमारा जनम भी हुआ ऐसी लोगसभा की सीट से लड़ने का अफसर भी मिला जहां पर आप जैसे कारे करता है एक पार नहीं चार बार एक बार नहीं चार बार आपने मुझे जांसत बनाया है दूमल जी को मोखे मंत्री आप लोगोने बनाया है मेरे में नहीं हिम्मत ही आप सब से बात करने की बात याहां लेकी आपने मुझे भी कल बहुत भागू किया और आप सब जिस तरह से पिछले पात वर्षों से लगे हैं किसी से छिपा नहीं है सारा प्रदेश जानता है लेकिन हम पार्टी के कारे करता है जिस नेता के साथ आप लोगों ने युवा मोर्चा से लेकर पार्टी के मंदल के अध्यब से लेके प्रदेश की टीम तक काम किया वो भावना बहुत अलग है वो एक परिवार की भावना है और यह शायद बहुत कम जगा पर आपको देखने को मिलेगा पार्टी ने जहां से कहा वहां से लड़े जब कहा तब लड़े पार्टी के लिए जिस व्यक्ति ने पूरा जीवन दिया है वो आज भी पार्टी का निष्ठवान कारेकरता के रूप में वैसे ही काम कर रहा है ऐसी मिसाल दिखिए चुनाब होते चुनाब चले जाते हैं मिसाल तो कारेकरता पेश करता है धुमल जी ने कारेकरता के रूपे भी मिसाल पेश की है अब हम सब को एक सुजानपूर के कारेकरता और भारतियनता पाटी के कारेकरता के रूपे नई मिसाल पेश करने का समय आया और जो मेरे साथ तयार है इस लड़ाई को लड़ने के लिए जो मेरे साथ तयार है यूत की भूमी में जाने के लिए जो तयार है फटे करने के लिए जो तयार है फिर एक पर भगवा को फिर एक पर कमल को खिलाने के लिए वो बने भारत माता की दूरी पुलिस ने वेनेडा पर पेट्रोल पंप पर गत दिवस हुई लूट की वारदात को 24 घंटों में सुलजा कर दो लोगों को काबू करने में सफलता हासिल की है तो वहीं समंद में जानकारी देती हुए DSP धूरी ने बताया कि गत दिवस कुछ लोगों ने पेट्रोल पंप पर आकर करमचारी की आंखों में मिर्ची डाल कर उससे 10,000 रुपए लूट कर फरार हो गए थे वहीं यह सारी घटना पेट्रोल पंप पर लगे CCTV कैमरों में कैद हो गई थी जिसकी सहायता से पुलिस ने लूट करने वाले तीनो अरुपियों की पहचान कर ली थी जिन में से पुलिस ने दो अरुपियों को लूट में इस्तेमाल किये गए मोटर साइकल सहत काबू कर लिया है जबकि उनका एक साथी अभी भी फरार है जिसे जल्द ही गिरिफतार कर लिया जाएगा उन्होंने बताया कि पकड़े गए आरुपियों पर पहले भी कई चोरी और लूट के मामले दर्च है फिलहाल पुलिस ने आरुपियों पर मामला दर्च कर आगे की पूछताच शुरू कर दी है संगरूर से हलचल के लिए जस्वीर मान की रिपो जन टाइम वो तिनने की उज़ज थे उननी तरीक न इडेंटिफाई कर ले से गे विदन 24 और इडेंटिफाई होगे से गे ते वी तरीक न इनानूं कल अरेस्ट कर रहा है गया तिनने की उज़ज जना दे नाम है या गुरुपी सिंह ए बेनडे त है गोलु फाम लड़ा स पंचाब के डीजीपी गौरव यादव पुलिस शहीदी दिवस में भाग लेने है तो जाल अंदर पहुंचे इस दोरान उन्होंने पत्रकारों से बाचित करते हुए कहा कि वे पुलिस बल एवं अर्द सैनिक बल में शहीद हुए जवानों के परिवानों को मिलने के लिए यहां पहुंचे हैं और शहीद जवानों के परिवानों के कल्यान हेतु कार्य कर रहे हैं उन्होंने कहा कि पं पंजाब में दोबारा आंतकवाद को सिर उठाने नहीं देंगे और पंजाब में आमन शांती सदा बनाए रखेंगे जाल अंदर से पंकच शर्मा की रिपोर्ट असी इना गुर्बानिया नो आज याद करने हुए असी जनाने जाना अपनी में शवर करती हैं असी सारे अनु परनाम करते हैं सारे देश ने वेच पंजाब पुलिस की दिलेरी यदे बहादरी पसित हैं पंजाब एक सरणी राज होन करके अजानी दो रहके वोड़ तक पंजाब पुलिस ने हमेशा चुनातियां पर पूर समा रहा है पंजाब पुलिस ने हमेशा ही चुनातियां ना बहादरी ना डटके मुकावला किता है अज अपनी गाबरियत तानोहा मनवाया है अज असी एक बार कज़े होके जड़े अफ्तवाते दिना देविच सेटेंबर 1980 तो अगस्त 1992 तक 1792 सानी अफसर जिना ने अपनी चाना दुर्मान कीती उना दो शजानी दे लिए गत दिनों नाभा के DSP गगन दीप सिंग बुलर की मॉडल रोड पर स्थित अपने घर में 32 बोर की अपनी निजी लाइसेंसी रिवॉलवर के साथ मौत हो जाने का मामला सामने आया था वहीं अब नाभा के DSP दविंदर अत्री की और से खुलासा किया गया है कि DSP गगन दीप भुलर की और से आत्मत्या की गई है क्योंकि उनका अपनी पतनी के साथ घरेलू विवाद चल रहा था मृतक DSP की माता के ब्यानों के अधार पर धारा 174 की कारेवाही की गई है उन्होंने कहा कि फिर भी वे अलग अलग पहलूओं से मामले की जाच कर रहे हैं नाभा से हलचल के लिए राहुल खुराना की रिपोर्ट सुसाइड के अपिता की कार नाभा से अपना भी इड़े सिरी गगंदीप सिंखपूल लर सी के DSP SO जुता है नाभ सी के इस जाननों परसन जो रहातनों इंफिर्मिशन में लिए सिगी विद्धा कर रक्के और गोड़ी लगा ना जड़ा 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 जखी मिवन्यासी भी इनादी पुछे माउक के दे जो जो पूंचे तो जड़ों हो चुकी सिगी मादर ने परमीश कोर जी उनना दे रहना स्टेटमेंट जटी सिगी बीड़ा है है सोड़ा या मान सकता हुरते परसान सी क्यांकि इनादा को तरे लू टगड़ा चालदा सी क्या वाइफ ना पोड़ देवे चालदा सी क्या नादा डाइवर्शन लाके जिदे करते हुए न सब्सकार हो गया दिपावली को मद्दे नजर रखते हुए जंडियाला गुरू में शहर के अलग अलग बाजारों में डीएसपी कुलदीव सिंग की अगवाई में पुलिस फोर्स बलके साथ फ्लैग मार्च निकाला गया इस सबंद में जानकरी देती हुए डीएसपी कु रखते हुए और शहर के बाजारों में लोगों की बढ़ रही आमत को देखती हुए भारी ट्रैफिक को शहर में आने नहीं दिया जाएगा जिसके लिए शहर के बाहर से ही प्रबंद किये जाएंगे सब डिवीजन जंडियाला गुरू के सभी थानों की फोर्स इकठी कर सर रोड से फ्लैक मार्च भी निकाला जा रहा है और भीड भाड़ वाले इलाकों में चेकिंग भी की जा रही है तो वहीं दुकानदारों को अपील की जा रही है कि वे अपना सामान दुकान के अंदर रखें ताकि आने जाने वाले लोगों को परिशानी का सामना ना करना हल्चल के लिए अश्वनी शर्मा की रिपोर्ट रोजी रोटी के लिए इटली गए भोगपूर के गाउं काला बकरा के 27 वर्षिये नौजवान सत्वंत सिंग और जगी का पंजाबी भाईचारे के ही दो व्यक्तियों द्वारा पीठ में चाकू मार कर कतल कर दिया गया गया गौरतलब रहे कि मृत तक सत्वंत सिंग के पिता की पहले सड़क हाथसे में मौत हो गई थी और पतल कर दिया वहीं मौत की खबर मिलते ही गाउं वह परिवार में मातम का महाल चाया हुआ है और पारिवारिक सदस्यों का रो रो कर बुरा हाल है जालंदर से पंकच शर्मा की रिपोर्ट पिखों दिया के शुटा रोटी पानी खादा लम्मा पे आते होदा थोड़ा जा सेथ ठीक नहीं सी सत्वंत सेंग दी ते उन्हा जड़े दारू जिनने जादी पीती सी उन्हानों कहा के आया का अंकल मेनू सोला तो मेरी सेथ नहीं ठीक मैं सबरे कामते जाना तो उसी रोल सेंग गवर्फ जंगी इन अदी जो डैथ होई या अपने ओ कमकारतों शामनों आया ठक्या सेगा ते ठक्या चानल लगा थी ओनाल दे मुंड़े जड़े कार रिंदे सेगे उन्हाने रोला पांदे सी हो कार ते इने किया वे तुही रोला ना पाओ मैं सेवरी डूटी जान ते वो खटे नी दवारा फेव ने किया पर मिन्हों राम करन दिवो मैं आया कामतों स्वीरे जड़े जड़ा है लेकन उन्हाने रोला बांद करन दी बजाए वो प्री प्लैंट प्रोग्राम दे साव देना उन्हाने उदे चाकू मारे पकड़के देश भड में सैंक्डो संत आशाराम बापू आश्रमों 1400 से अधिक समीतियों तथा असंख्य साथको द्वारा गरीब पिछडे लोगों वा देश के भिमिन आदिवासी शेत्रों में बंडारे अवं जीवन उपयोगी वस्तों की वित्रन का सेवा कार्य दिपावली के स्कूल जालंदर की बशीर पूरा स्थित ब्रांच में जरूरत मंद बच्चों में स्वेटर वित्रन की सेवा की गई इस समंधी जानकारी देती हुए समिति के परधान यश्पाल शर्मा ने बताया कि पूज्य वापू जी की प्रेरना से समिति द्वारा स्कूल में 200 जो को एकागरता बढ़ाने के लिए प्राणायाम भी करवाए गए वही स्कूल प्रिंसिपल संजे शर्मा और इंचार्ज सुनीता ने समिति के सदस्यों को सम्रिती चन और फूलों के गुलदस्ते देकर सम्मानित किया और तहे देल से उनका आभार भी वियक्त किया इस गिरीश सप्रा संयोगत सची वनिरोध राना महिला उत्थान मंडल अध्यक्ष पूनम ककड गीता भारत्वाच और दिक्षा भारत्वाच ने इस सेवाकार्य में अपना सहयोग दिया अची निस देविशायस अगे सेणिस्पूल, सौल्ड रोड़ दी परांच, शीरपुड़ा देविशायस बरांच दी इक परांच, शीरपुड़े विचंशांत्य श्री बापु अश्यारामजी मनो दिर आश्रम बलो बच्च्यानू गोज़ह नों 204 स्वाटर बंडेगे आश्रम दा बहुत अनवातियां इस पहूले योगदान जो उनाने पच्चानों आणाने सद्यानों त्यांदे रखने वे जो उने प्राला किता है आश्रम पर्णाने सब्सक्राइब आश्रम पर्णाने स्कूल अजब सनातन तर्म स्कूल प्रहेंजरी स्कूल वशीरपूरा आठके निडे तकरीबन द्यानिक स्वेरा द्वारा शुरू की गई फेस्टिवल शॉपिंग धमा का सीजन तीन को लेकर लोगों में काफी क्रेज देखने को मिल रहा है वहीं स्कीम को लेकर चीरायू टीवियास शोरूम में भी लोगों को कई प्रकार की चूट वहनों पर मिल रही है इस मौके पर पंकज सिंगल ने बताया कि द्यानिक स्वेरा द्वारा शुरू की गई फेस्टिवल शॉपिंग धमा का स्कीम बहुत ही बढ़िया स्कीम है जिसमें लोगों को कई प्रकार की गिफ्ट जीतने का मौका मिल रहा है और साथ ही उनके शोरूम में वहनों की खरीदारी करने पर भारी छूट मिल रही है और लोग भी इस कीम को लेकर उत्साहित दिखाई दे रहे हैं स्कूटर है उस ते 2100 वे चूट हागी है इस तो बाद आसी 2400 निवेर पेच तौनों डॉन प्रेमर ते गड़्टी दे रहे हैं चाहिए स्कूटर है चाहिए मोट सेकल है इन्हीं कट्टर डॉन प्रेमर ते गड़्टी पूरी पर निजाब चाहिते कट नहीं अवेलेबल ह लगी है इस तो बात जिसना सारे जान दे हूं दैनिक स्वेरा नाल असी टाय अप करके दैनिक स्वेरा दी लग्की डॉल स्कीम हागी है ओ भी चल रही है जिच नंबर वन जड़े नाम हागा है ओ तुस्सी स्कूटर भी जे सकते हूं तो तुझ सारे इस खास त्यहार ते इ फेस्टिवल शॉपिंग धमा का सीजन 3 को लेकर लोगों में काफी क्रेज देखने को मिल रहा है वहीं स्कीम को लेकर नोवा फिटनेस कॉम्प्लिक्स इंटरनेशनल में भी लोगों को जिम के सामान और स्पोर्ट्स समंधी सामान पर भी कई परकार की छूट दी जा रही है इस मौके पर मालिक सुमित शर्मा ने बताया कि देनिक स्वेरा द्वारा शुरू की गई फेस्टिवल शॉपिंग दमा का सीजन 3 स्कीम बहुत ही बढ़िया स्कीम है जिसमें लोगों को कई परकार के गिफ्ट्स जीतने का मौका मिल रहा है और साथ ही उनके जिम में दिये जा रहे हैं पैकेजेस पर रहत भी दी जा रही है वहीं लोग भी स्कीम को लेकर उतसाहित दिखाई दे रहे हैं अरी सच्थिकार सारे आना सी नोगवा फिट तो पाजी जेनिक सवेरा वड़ी टीम पॉंटी है साथे गोल ते साथे इसे लग्की ड्रोव खुले आया जेनिक सवेरा था धा धंपर बला ते इरे विच लोग आ रहे हैं साथे को पार्टी स्वेट कर रहे है गया ते वहर भ देनिक सवेरा द्वारा शुरू की गई फेस्टिवल शॉपिंग दमा का सीजन 3 को लेकर लोगों में काफी क्रेज देखने को मिल रहा है वहीं स्कीम को लेकर नोवा फिट ने बताया कि उनके शोरूम में कमर्शियल जिम होम जिम के इलावा और क्रॉस फिट स्टेशन का प शुरू की गई फेस्टिवल शॉपिंग दमा का सीजन 3 स्कीम बहुत ही बड़िया स्कीम है जिसमें लोगों को कई प्रकार के गिफ्ट से जीतने का मौका मिल रहा है एमडी फिलिप्स इंटरनाश्टनल नोवा फिटनेस एंड एमडी गोल्जिम जलंदर मैं पहला था दैनिक सवेरा दे सारे दर्शका नू विएर्ज नू और रीडर्स नू देवाली भी बहुत बहुत शुब काम लावा देना है हमारे शोरूम में भी हम इकपन्स यहा पे लोग ड्रॉय डाल रहे हैं और बहुत एक्साइटिंग गिफ्टस हैं जो इनों ने अपने विनर्स के लिए रखे हुए हैं आप बढ़ जरके इसमें हिस्सा लीजिए और बहुत एक्साइटिंग गिफ्ट्स है वो जीती है और दैनिक सवेरा का ये बहुत अच्छा स्टेप है जो हर साल ये दिवाली पे करते हैं और हम बिसिकली फिटनेस एक्विपमेंट्स में डील करते हैं अगर किसी को घर के लिए कुछ ट्रेटमिल्स चाहिए बाइक्स चाहिए और हर तरह का हेल्थ एक्विपमेंट्स हम डील करते हैं और स्पोर्स गुड्स तो आई इन्वाइट ऑल दे विएर्स तो विजित आवर शोरूम और आप आईए और इस स्कीम का भी बेनिफिट लीजिए थैंक यू सो मच देनिक सवेरा की और से शुरू की गई फेस्टिवल शॉपिंग धमा का सीजन तीन स्कीम लोगों के सिर चड़ कर बोल रही है जिसके चलते पाई रेट्स ऑफ ग्रिल में भी इस स्कीम के चलते लोगों को विविन परकार के विजिनों पर भारी छूट मिल रही है इस मचे पर रेस्टोरेंट के बिजनिस मैनेजर सचिन ने बताया कि देनिक सवेरा की फेस्टिवल धमा का स्कीम के चलते उनके रेस्टोरेंट में राष्ट्रिय और अंतराष्ट्रिय स्तर के विजिनों पर कई परकार की छूट दी जा रही है वहीं उनके रेस्टोरेंट में दैनिक स्वेरा द्वारा चलाई गई, फेस्टिवल शॉपिंग धमाका सीजन 3 स्कीम के तहत कूपन भी दिये जा रहे हैं, जिसके जरीए वे दैनिक स्वेरा द्वारा चलाई गई, स्कीम में कई परकार के गिफ्ट जीत सकते हैं. आप साथों देख सकते हैं कि जो भी हमारा ड्रॉबॉक्स है, उसके अंदर कूपन्स ड्रॉप कर रहे हैं, गैस काफी लाइक कर रहे हैं सीज को, जो भी दिवाली के बाद इसका लगी द्रॉ निकलेगा, तो यू विल विन दा एक्साइटिंग प्राइजिस इन दाट, अलॉ आपने वाले टाइम में, आफटर दिवाली, विल भी स्टार्टिंग दा थीम लंच, उसमें अलग अलग थीम के लंच हुआ करेंगे, जिसमें कि आप और अच्छी वराइटीज, नाट ओनली नेशनली इंटरनेशनल लेवल पर एक अच्छी कृजीन इंजॉय कर सेकेंगे थाया थे थाय स्टेशेस के अलावा में आपको बताना चाहोंगा, जो हमारी हो श्रीटीज है, जैसे की बर्च शक का सबसे ज़या करते हैं, हमारी वराइटीज है ने जिफल के ने श्रीटा डिएंटर होग पर एक टेंट इसम हैं यह यह बहुत जादा लोग लाक करते हैं जो पार्बोन करते हैं। जो फ्हमारी उससे बॉलता और दूसरा, हमारे चुरसको चिकने है। जो कि पहरी पहरी सॉस में बहुत ज्यादा लोग लाइक करते हैं। वह हमारी हों स्पेशलिटीज के लिए लुग हमें काफी पसंद करते हैं। इसके अलावा और भी हमारी कुछ नई वराइटीज हम लॉंच करने वाले हैं, होफुली वो भी लोग को काफी पसंद आएंगे and we are waiting for that, तब तक के लिए आप लोग भी हमारे लूप में रहेगा, आप सभी को दिवावली के शुप कामला है दैनिक सवेरा की और से शुरू की गई फेस्टिवल शॉपिंग धमा का सीजन 3 स्कीम के चलते, वाइट डायमर्ड होलसेलर ड्राइफ रूट्स आउटलेट शोरूम में इस स्कीम के चलते, लोगों को भिविन परकार के ड्राइफ रूट्स पर भारी छूट मिल रही है, वही शोरूम में लोगों के को स्वस्त को ध्यान में रखते हुए ड्राइफ रूट्स ओट्स की कई वराइटी उपलब्ध है, जिस पर कई परकार की छूट दी जा रही है, वहीं उनकी शॉप में दैनिक सवेरा द्वारा चलाई गई, फेस्टिवल शॉपिंग धमा का सीजन 3 स स्कीम के तहत कूपन भी दिये जा रहे हैं, जिसके जरीए वैं दैनिक सवेरा द्वारा चलाई गई, स्कीम में कई परकार के गिफ्ट से जीत सकते हैं, वहीं लोग इस्कीम को लेकर बढ़ चड़ कर खरीदारी भी कर रहे हैं, दिवाली दी लख लख वदाया, वाई डायम तो आड़े 1% ड्राइफरूट, तो आड़ी अपनी रेंज चे लेके आया है, आसी बेस्ट क्वालिटी ड्राइफरूट, बेस्ट प्राइसेज में दिन दे हां, साड़े कोल सारी रेंज है, साड़ी रेंज जो है 500 रुपे तो शुरू है, आसी गिफ्ट हैंपर्स, तो मुताबिक आसी कस्टमाइज भी करते हैं, खुपसूरत तो खुपसूरत, साड़े कोल हुन वेडिंग बॉक्स दी भी रेंज आ चुकी है, जेड़े आसी वेडिंग लई भी बॉक्स बढ़ा रहे हैं, जिसे तुसी ड्राइफरूट, ड्राइड फूरूट, जेड़े तु जेड़ासी चांदे हैं कि बच्चे ते वड़े अपने स्नाक टाइम में जंक फूट की जगा हेल्दी मिक्स खाएं, जैसे कि मेगा ओमेगा मिक्स हैं, मिक्स नट्स हैं, और ये हमारे सेवन वंडर, ट्रेल मिक्स हैं, फिर हमारे पास ये ट्रिपल बेरी मिक्स हैं, ये सार healthy mixes हैं जो कि doctors भी recommend करते हैं कि यह आपको खाने चाहिए इन में nutrition के साथ साथ आपको ऐसी immunity boosters भी मिलते हैं जो कि आज कल के time में बड़े बुड़े और बच्चों के लिए खास करके बहुत जरूरी है हम चाहते हैं कि आपकी अच्छी सेहत रहे इसलिए nuts and dry fruits को आप जितना खा सकते हैं खाएं और आपको जब अपने शहर में जलंदर शहर में wholesale पे competitive और best prices पे मिल रहे हैं तो आप सब को white diamond nut and dry fruit जरूर आना चाहिए आप सब को दिवाली की बहुत बहुत बदाई लोगों को बहुत अच्छा लग रहा है एक attraction लग रही है कि यह दिवाली दिमाका है एक तो दिमाका नाम सुनते ही बहुत attract करता है तो फिर दैनिक सवेरा की तरफ से लोग आ रहे हैं काफी shopping करे हैं लकी ड्रॉ की भी काफी curiosity रहती है कि कब लकी ड्रॉ निकलेगा तो यह एक तरह से attraction ही है जो कि दैनिक सवेरा अपने शेहर वासियों के लिए दे रहा है और अब अंत में हलचल की गतिविदियों पर एक नजर फिर से सिद्धू मुस्यवाला कतल कार्ण में शामिल लॉरेंस पिश्णोई को जालंदर अदालत में किया गया पेश पुलिस को मिला ट्रांचिट प्रिमार्ण संग्रूर से सुनाम चा रही पी आटीसी की बस ब्रेक फेल हो जाने के कारण हुई हाथ सा ग्रस्त आठ यात्री हुए घायर जालंदर पुलिस ने इंडरस्टरीज एरिया स्थित यूको बैंक पे हुई लूट के मास्टर माइंड को किया काबू एक लाख रुपए की नकदी सोने के गहने और रिवॉल्वर किया ब्राबू इसके साथ ही अब तक की गतिविदिया समाप्त होती है और ताजा चौनकारी के लिए देखते रहे हल्चे